नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel Indian Ayurvedic doctor पर। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त एम के एस माईसैनी। दोस्तों आज हम बात करेंगे वात दोष की। हम फिजियोलॉजी फर्स्ट स्टडी कर रहे हैं, chapter number four, first second third हम पहले अपलोड कर चुके हैं। इस वीडियो में हम वात दोष के important question, important topics, important question, important topics और इम्पोर्टेंट श्लोक, कोटेशन इसको बोलते हैं, वो करेंगे। ले ये मैं आपको पहले बता दूं, ये लेक्चर्स वीडियो नहीं है। लेक्चर्स वीडियो मैं बाद में बनाऊंगा क्योंकि सिलेबस बहुत बड़ा है और एग्जाम आने वाली है स्टूडेंटों की, जो लॉकडाउन खत्म होने के जैसे ही तुरंत बाद एग्जाम आएंगे। तो बहुत से स्टूडेंट बार बार कमेंट कर रहे हैं कि सर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बता दो, इंपॉर्टेंट श्लोक बता दो, कौन सा याद करना है कौन सा नहीं। तो उन्हीं सब के बारे में हम आज वीडियो में बात करेंगे। तो अपना टॉपिक है वात दोष। वीडियो स्टार्ट करूँ मैं उससे पहले आपको बोलना चाहूँगा कि अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और अपने दोस्त अपने फ्रेंडों के साथ शेयर कीजिए। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वात दोष तो अध्याय नंबर चार है, फर्स्ट सेकंड थर्ड में पहले अपलोड कर चुका हूँ। तो वात दोष व्युत्पत्ति, निरुक्ति, वात स्वरूप, गुण, वात दोष के स्थान, वात दोष के कर्म, वात दोष भेद, प्राणवायु स्थान, क्रम, श्वास प्रश्वास क्रिया, उदान वायु स्थान, उसके कर्म, वाक उत्पत्ति, समान वायु स्थान, कर्म, व्यान वायु कर्म एवं स्थान, हृदय स्थित दोष, नाड़ी ज्ञान, अपान वायु स्थान, कर्म और विशेष व्याख्या वात दोष, वात दोष की विशेष, इन सारे टॉपिकों पे हम आज चर्चा करेंगे। तो हम सिलेबस के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, ठीक है। तो इस चैप्टर में से मोटा मोटा मैं आपको बता दूं कि वात दोष है, उसके उत्पत्ति, उसके गुण, उसके कर्म बताए हैं, ठीक है। उसके बाद उसके जो भेद हैं पांचों, उनके कर्म बताए हैं, उनका स्थान बताया कि भेद कहाँ निवास करते हैं, स्पेशली उनके कर्म क्या है, मतलब फंक्शन क्या है। और फिर हृदय स्थित दोष क्या है, नाड़ी ज्ञान के बारे में बताया, और अपान वायु स्थान जो मतलब जो पांचवा भेद है उसके बारे में, और विशेष व्याख्या वात दोष की। तो इस वीडियो में वात दोष मतलब फुल डिटेल में है, लेकिन अपन को याद क्या करना है, इंपॉर्टेंट क्या है इस टॉपिक से। वात दोष तो क्या पूरी आयुर्वेदा में चलता है, तो ये चैप्टर वैसे भी वात दोष है। तो आयुर्वेदा की दृष्टि से वात, पित्त, कफ तीनों दोष बहुत ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनको जितना स्टडी करोगे उतना कम है, लेकिन एग्जाम की दृष्टि से हम बात करते हैं कि कौन सा इंपॉर्टेंट है, कौन सा याद करना है और कौन से क्वेश्चन आते हैं, कौन सा श्लोक याद करना है। तो आगे बढ़ते हैं। शारीर दोष, वात दोष, अध्याय नंबर चार, वात व्युत्पत्ति आपको याद होनी चाहिए। वात व्युत्पत्ति पे स्टार मार्क लगाओ क्योंकि तीनों दोषों की व्युत्पत्ति आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। निरुक्ति आपको याद होनी चाहिए। फिर है वात के स्वरूप एवं गुण, जनरल प्रॉपर्टीज चरक अनुसार आपको ये याद होना चाहिए। अष्टांग हृदय का आपने याद किया होगा, लेकिन आपको इस, क्योंकि सेकंड ईयर में चरक स्थान है, चरक संहिता है और एग्जाम की दृष्टि से, पीजी की दृष्टि से आपको ये कोटेशन याद होना चाहिए। तो क्वेश्चन आता है वात दोष की निरुक्ति व्युत्पत्ति लिखते हुए वात का स्वरूप एवं गुण का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन मैंने आपको बताया, इस वीडियो में अपन यही बात करेंगे क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं और आपको क्या क्या याद करना है, क्या इंपॉर्टेंट है। तो आपको बताया मैंने व्युत्पत्ति, निरुक्ति और वात का स्वरूप एवं गुण। तो यहीं तक क्वेश्चन आएगा कि वात की निरुक्ति व्युत्पत्ति लिखते हुए वात का स्वरूप एवं गुण लिखिए। आगे बढ़ते हैं, ये आपको याद होना चाहिए। अभी देखो इस सुश्रुत अनुसार वाग्भट मत अनुसार अगर आपकी कैपेसिटी अच्छी है तो याद कर सकते हो, ठीक है। देखो तत्व रुक्षो लघु सीतो खर सूक्ष्म चलना, जो अष्टांग हृदय में आपने याद कर लिया होगा। तो आपको देखो कोटेशन सुश्रुत के अनुसार भी है, सुश्रुत के चरक के अनुसार भी है और वाग्भट के अनुसार। तो आपको चरक वाला इंपॉर्टेंट है ना, फिजियोलॉजी में जब भी स्टडी करो आप तो चरक वाले कोटेशन को ज़्यादा महत्व दो, क्योंकि ये आपके रिपीट होंगे आगे जाके, तो आपको डबल मेहनत ना करें, इसलिए चरक का कोटेशन आपको याद होना चाहिए। अब बात के गुण वही है, हिंदी में पहले कोटेशन था, अब ये हिंदी है, तो आपको एक कोटेशन याद होना चाहिए चरक का। अब तक मैंने आपको एक कोटेशन बताया है, रोक्षम सैतम लागम वैसद्य, ये आपको याद करना है। एक कोटेशन बता दिया, क्वेश्चन आपको बता दिया, आगे बढ़ते हैं। प्राकृतिक वात के गुण। अब देखो बहुत से स्टूडेंटों को प्रॉब्लम आती है कि रोक्षम क्या है, सैतम में क्या है, इसकी इंग्लिश यहाँ सामने है, आपको याद हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं कोई टेंशन नहीं। अब वात दोष के स्थान, वात दोष का स्थान अष्टांग हृदय के अनुसार नाभि से नीचे वाला, वो जो शरीर का हिस्सा है नाभि से नीचे, उसमें वात दोष का स्थान है। आपको ये श्लोक याद होता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आपको हिंदी तो इसकी याद करनी होगी, क्योंकि मूत्राशय मलाशय कटी दोनों उरो मतलब दोनों जांग दोनों पैर अस्थियां पक्वाशय स्थानों में विशेष रूप से पक्वाशय वात का स्थान, ये आपको याद होना चाहिए कि वात का स्थान पक्वाशय मुख्य वात का स्थान है। और जो अपने नाभि से नीचे वाले जितने मूत्राशय मलाशय कटी जंगा पैर अस्थियां पक्वाशय, ये सभी आपको लिखना है साइड में, लेकिन आपको लिखना है कि वात का मुख्य स्थान पक्वाशय है। अगर ये आपको ये कोटेशन याद हो जाए तो अच्छी बात नहीं, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे बढ़ते हैं, वही है। अब देखो वाग्भट के अनुसार वायु नाभि के नीचे विशेष रूप से रहता है, ये मैंने आपको बता दिया अभी, ठीक है। और देखो ये त्वचा क्वेश्चन आता है कि जो पीजी में जब क्वेश्चन आता है कि स्पेंद्रिय त्वचा, तो ये अष्टांग हृदय सूत्र स्थान में बताया गया कि स्पेंद्रिय की बात का स्थान त्वचा को भी बताया गया। तो ये अपन क्या कि भ्राजक पित्त, जब पित्त स्टडी करते हैं तो भ्राजक पित्त का स्थान त्वचा है, ठीक है। लेकिन अपन जब ऑप्शन में आता है ए ब स द और आपको ये स्पेंद्रिय में आ जाता है पक्वाशय कटी शक्ति श्रवण स्थिति स्पेंद्रिय, तो अपन पित्त का ऑप्शन चुन लेते हैं। लेकिन स्पेंद्रिय मतलब यहाँ पे अष्टांग हृदय सूत्र स्थान बताया कि त्वचा में भी बात का स्थान है, तो ये आपको याद होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, देखो मैं आपको मोटा मोटा बता रहा हूँ। फिर वात के स्थान ये अलग अलग आचार्य के अनुसार, चरक अनुसार, सूत्र अनुसार, वाग्भट अनुसार, अष्टांग हृदय और काश्यप अनुसार। तो सबका एक मेन मुख्य स्थान है नाभि के नीचे, लेकिन सबने कुछ कुछ चेंज किए हुए हैं, कोई ज़रूरी नहीं है ज़्यादा डीप में, ये पीजी के लेवल की बात है, हाई लेवल की बात है, आपको बस पास होना है तो बस वात का मुख्य स्थान नाभि से नीचे, पक्वाशय मुख्य स्थान है, मूत्राशय, कटी, श्रोणी, जितने भी नाभि से नीचे अपने बॉडी में पार्ट हैं, पैर हैं, जंगा है, वो आपको लिखने हैं। आगे बढ़ते हैं, वात दोष के फंक्शन, ठीक है, चरक अनुसार ये आपको कोटेशन याद करना है। उत्साहोच्छ्वासनी श्वास चेष्टा धातु गति समा समो मोक्षम गति में वायु, ये आपको इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपको याद करना चाहिए। क्वेश्चन आएगा कि वात दोष की निरुक्ति व्युत्पत्ति लिखते हुए वात दोष के फंक्शन कार्य लिखो, कर्म लिखो, तो ये आपको कोटेशन याद करना है और आपको ये हिंदी भी आपको याद करनी है, ठीक है। अब ये अगला कोटेशन कोई ज़रूरी नहीं है याद करने की। अब इतनी सारी आपको ये कोटेशन याद हो जाता है मान लो शुरुआत का, तो आगे की कोई टेंशन नहीं है, आपको हिंदी इसकी लिखनी पड़ेगी, क्योंकि कोटेशन के साथ हिंदी भी याद कर दिया करो। बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं कि कोटेशन रट लेते हैं, उसके हिंदी की मीनिंग आपको पता ही नहीं होता है, तो साथ में उसकी हिंदी भी आनी चाहिए। आप अपने हिसाब से देखो ये अलग अलग नीचे दे रखे हैं, कोई ज़रूरी नहीं है, कोटेशन का आपको याद हो गया। अब आ जाते हैं इनके भेद। जो वात दोष के प्राणवायु, उदान वायु, व्यान वायु, समान वायु और अपान वायु, इनके क्या स्थान क्या है इनका, पहले तो भेदों के नाम याद होने चाहिए कि पांचों भेदों के नाम क्या याद हैं, ये कंठस्थ होने चाहिए, उनके स्थान और उनके कार्य। जब क्वेश्चन आता है 20 नंबर में, 10 नंबर में कि वात दोष को सविस्तार वर्णन कीजिए, तो आपको उसमें क्या लिखना है, व्युत्पत्ति, निरुक्ति, वात का स्वरूप, गुण, वात के स्थान, वात के भेद और वात के भेदों का कार्य, ठीक है। अब वाग्भट मत अनुसार कोई जरूर नहीं है, और ये सारंगधर मत अनुसार पितय पंगु कपय पंगु पंगु मल धातु है वायुना यत्र नियंते तत्र गच्छन्ति मेघवत, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसका क्या है कि पित्त दोष स्वयं गति रहित है, मतलब पंगु है, कहीं जा नहीं सकता, कप भी पंगु है, रसादि धातु भी पंगु है तथा पुरुष आदि मल भी पंगु है। इन्हें वायु जहाँ चाहती है वहाँ ले जाती है तथा विभिन्न कार्यक्रम करती है। तो मतलब इन दोषों में प्रधान कौन हुआ, वात दोष, क्योंकि वात दोष ही इनको अलग जगह अलग अलग जाता है। तो ये सारंगधर का जो है ना, ये इंपॉर्टेंट है कोटेशन, आपको ये याद करना है, आप लिख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। अब वात दोष के प्राकृतिक क्रम, अपन ने वो श्लोक है उच्छ्वासो मसरक वाला याद किया था। अब देखो अलग अलग आचार्य की यहाँ हिंदी बताइए, चरक अनुसार, सुश्रुत अनुसार, वाग्भट अनुसार, अष्टांग हृदय। तो अपन ने चरक का याद कर लिया, चरक का याद कर लिया तो आगे की याद कोई जरूरत नहीं है। ये सब बात क्या होती है पीजी में कि चरक ने क्या बोला, सुश्रुत ने क्या बोला। आपको देखो अभी तक मैंने बताया निरुक्ति, व्युत्पत्ति, वात का स्वरूप है गुण, वात का स्थान, वात के स्थान का आपको पक्वाशय से लिखना है, नाभि के नीचे वाला, कोई जरूरत नहीं है अदर आचार्य को याद करने की, क्योंकि मैं एग्जाम के पास होने के माध्यम से बता रहा हूँ, जो आपको मेन मेन स्टडी करना है, ठीक है। अब प्राकृतिक वात के क्रम वही चल रहे हैं, पन्ना बढ़ रहा है, कुछ नहीं है, बस उत्साह क्या है, उत्साह, चेष्टा, धातु गति, ये सब इंग्लिश में है। आपको बस स्टार मार्क लगाना है। बहुत से समझ नहीं पाते कि योग भाई क्या है, इसलिए इनकी इंग्लिश सामने दे रखी है। वात दोष के भेदों में भेदों के स्थान में विशिष्ट क्रमों का वर्णन, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से मतलब थोड़ा हाई एडवांस लेवल हो जाता है वात दोष कि बात के भेद। आपको हिंदी में याद कर लेना, कोटेशन की कोई जरूरत नहीं है। प्राण, उदान, समान, व्यान, अपान, मैं वही कोटेशन आपको बताऊंगा जो आपको याद करने हैं, ठीक है, कोई जरूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। प्राणवायु के स्थान, अब पहला भेद है प्राणवायु के स्थान और विशिष्ट क्रम। तो आपको चरक चिकित्सा वाला ये कोटेशन याद करना है। स्थानम प्राणस्य मूर्धरा कंठ जिह्वा नासिका स्टीवन छवे तु गार श्वासहाई क्रमचय, ये आपको याद रखना है। प्राणवायु का स्थान और प्राणवायु का कार्य आपको ये हिंदी में याद होने चाहिए, कोटेशन याद हो या ना हो आपको स्थान और कार्य याद होने चाहिए। इसी तरह प्राणवायु स्रोतस, प्राणवायु स्रोतस का मूल कदम हृदय व महास्रोतस है, तत्र प्राणवायु स्रोतस है हृदय मूलम महास्रोतस है, ये आपको याद होना चाहिए। स्टार मार्क लगा लो। श्वास प्रश्वास प्रक्रिया की बात दोस्त के किस प्रकार से श्वास प्रक्रिया होती है, ये थोड़ा एडवांस लेवल का है। आचार्य सारंग ने क्या बताया, आपको अगर टाइम मिले तो स्टडी कर लेना, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। आप देखो ये सारणी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। प्राणवायु का स्थान, प्राणवायु का कार्य, इस तरीके से आपको याद होनी चाहिए। हिंदी में तो ये ऐसे क्वेश्चन आता है ना, तो ऐसे आपको लिखना ही है, प्राणवायु का स्थान, प्राणवायु का कार्य। अब ऐसे उदान वायु का स्थान, उदान वायु का कार्य, अब इसकी भी एक सारणी आएगी आगे देखना, उदान वायु का स्थान, उदान वायु का कार्य। तो आपको ये प्रत्येक सारणी आपको याद करनी है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो वाक उत्पत्ति, उदान वायु का कार्य क्या है, किस तरीके से वाक उत्पत्ति होती है उदान वायु की, ये एडवांस लेवल की है वाक उत्पत्ति, वाणी शब्द उत्पत्ति, physiology of speech in Ayurveda, physiology of speech in Ayurveda एक कॉन्सेप्ट है। क्वेश्चन आता है जब जब डिफिकल्ट क्वेश्चन बनाते हैं ना, जब लेक्चरर कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन बनाता है तो वाक उत्पत्ति के बारे में बात करते हैं। तो ये वाणी उत्पत्ति, शब्द उत्पत्ति किस तरीके से होता है उसके बारे में बताया आपको। ये हिंदी याद कर लेनी है, एक बार रीडिंग लगानी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपन। अब देखो यहाँ पे थोड़ा कॉन्सेप्ट इंग्लिश मॉडर्न का भी दे रखा है। अब समान वायु के विशेष स्थान व क्रम, इसकी भी एक सारणी है, वो आपको याद करनी है। समान वायु स्थान, समान वायु का कार्य।
अब व्यान वायु के स्थान, वायु वायु के विशिष्ट क्रम, आपको ये हिंदी याद करनी है, कोटेशन याद होना हो, कोटेशन याद करना है तो चरक चिकित्सा का याद करना है, जो फर्स्ट कोटेशन है पीडीएफ में वो याद करना है आपको चरक चिकित्सा का। आप जो भी बुक से स्टडी करते हो अच्छी बात है, जिस बुक से स्टडी करो उसे याद करना है, अब नहीं तो हिंदी तो याद करनी है। अब व्यान वायु के स्थान और व्यान वायु के कार्य, देखो ये सारणी है, मतलब दस पर्चों में दस पेज है मान लो, उनमें से एक पेज बन रहा है अपना। हमेशा मेन बुक से स्टडी करिया करो और उसमें स्टार मार्क लगा दीजिए भाई ये इंपॉर्टेंट है वो याद करना है, तो एक ऑटोमेटिक शॉर्ट नोट्स तैयार हो जाता है। अपन शॉर्ट नोट्स बनाते हैं तो उसमें ये सारी बातें नहीं लिख सकते। मान लो अपन ने शॉर्ट नोट्स बनाए तो बस ये सारणी लिखेंगे उसमें, बाकी सारी चीज़ें नहीं लिखेंगे, ये इतने श्लोक हैं। मान लो कि आप बार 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 नोट्स ही स्टडी करोगे, प्रॉब्लम है ना आपको, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप यही बुक से स्टडी कर लिया और जो याद करना है उस पर स्टार मार्क लगा दियो। अब हृदय का वर्णन आ गया, ये आपको याद रखना है। हरण किस किस तरीके से हृदय की व्युत्पत्ति निरोक्ति है, इंपॉर्टेंट है। हृदय का स्वरूप कैसा है, कमल के सदृश हृदय अधोमुख रहता है। हृदय स्थित दोष, हृदय में कौन कौन से दोष हैं, हिंदी में याद करना है, कोई जरूर नहीं है कि कोटेशन याद करो। कोटेशन तो मैं वही बताऊंगा जो आपको याद करने हैं। फिर नाड़ी ज्ञान, हल्का सा नाड़ी ज्ञान का वर्णन है यहाँ पे इस टॉपिक में, हिंदी में आपको याद करना है, कोई जरूर नहीं है कोटेशन याद करने की, ठीक है। दोषों के अनुसार नाड़ी की चेष्टा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। किस तरीके से देखिए बात में किस प्रकार की नाड़ी होती है, ये हमको ये लिखना है। ये बात में जलौका सर्प गति से, पित्त में चिड़िया कौवा मेंढक की गति के समान, और कफ प्रकृति का हंस कबूतर की चाल से। ये नाड़ियाँ ऐसे चलती हैं जैसे ये जानवर चलते हैं ना, आचार्यों ने वो बताया, उनको देखा है। अब अपन को तो पता ही नहीं है जलौका कैसे चलती है, सर्प कैसे चलता है, तो ये अनुभव से सीखना पड़ता है। नाड़ी ज्ञान किसी वैद्य की परीक्षा मतलब उसके साथ सानिध्य में रह के सीखना पड़ता है, वो बताते हैं। तो ये आपको ये प्रैक्टिस से आएगा ये नॉलेज, ठीक है। जैसे अपन पित्त प्रकोप से पाड़ी नाड़ी कैसे चलेगी, चिड़िया कौवा मेंढक, मेंढक कैसे चलता है, एकदम छोड़ के दूसरा, फिर एकदम छोड़ के, ऐसे तरीके से कौवा, कौवा भी कभी आपने चलते देखे ना, ऐसे कूदते हुए चलता है, चिड़िया भी ऐसी चलती है, ऐसे थोड़ी चलती है आराम से। तो वो क्या है जो टप फिर टप करके ऐसे चलती है ना, वो पित्त के समान। इस तरीके से आपको ये अनुभव आएगी, तो ये आपको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये एक सारणी वही है, देखो जो वहाँ पे लाइन में लिखा था उसको एक सारणी बना दी यहाँ पे। तो ऐसे मत समझो कि ये तो बहुत लेंदी बुक है। देखो आपको कोई से स्टूडेंट को सारणी में याद स्टडी करना अच्छा आता है, किसी को ऐसे लाइन टू लाइन याद करना होता है, तो एक ही बात को यहाँ पर रिपीट की गई है। अब आते हैं अपान वायु। अपान वायु के स्थान और विशिष्ट क्रम, वही चरक चिकित्सा। अगर श्लोक याद करना है तो चरक चिकित्सा वाला याद करना, नहीं तो हिंदी तो आपको याद करनी है प्रत्येक के अपान वायु का स्थान और अपान वायु का क्रम, ठीक है। अब ये सारणी में आ गई वही बात, अपान वायु के स्थान और अपान वायु के कार्य। अब विशेष वाक्य है वात के बारे में, वात है, प्राणवायु है, उदान वायु। अब देखो यहाँ पे विशेष वाक्य में Physical and mental function वात दोष के अंतर्गत आता है। मानव शरीर के समस्त क्रम फिजिकल एंड मेंटल फंक्शन वात दोष के अंतर्गत आता है। शरीर में विभिन्न प्रक्रियाएं, फिर मोटर फंक्शन एंड संज्ञा सेंसरी फंक्शन, इनका संचालन नियमन वात दोष के द्वारा होता है। मतलब एक तरीके से तंत्रिका तंत्र की तरह कार्य करता है वात दोष। देखो मॉडर्न से जोड़ा हुआ है। अब ये बातें आप शॉर्ट नोट्स बनाओगे ना उसमें नहीं मिलेंगी, टीचर कहीं यूट्यूब से स्टडी करोगे तो भी नहीं मिलेंगे, क्योंकि वो डीप में नहीं जाते, वो ओनली पास होने का तरीका बताते हैं आपको। इसलिए बुक बहुत होना जरूरी है। अब ये प्राण वायु, समान वायु, अपान वायु, उदान वायु, ये जितनी भी है ना, कौन सा मॉडर्न एस्पेक्ट है, किस तरीके से क्या है, सब कुछ यहाँ पे आपको क्लियर होगा। इस तरीके से ये चैप्टर क्लियर होता है। अब आपको मैंने देखो कितने श्लोक बताए आपको, मैं बता देता हूँ। निरुक्ति, व्युत्पत्ति, गुण, स्वरूप, भेद, उनके स्थान और उनके कार्य। अब आपको देखो भेद के स्थान और कार्य आपको हिंदी में याद रखना है। अगर आपको श्लोक याद करने हैं तो चरक चिकित्सा वाले याद करने हैं, ठीक है। जो बात के क्रम वाला श्लोक याद करना है और बात के गुण वाला, और आपको निरुक्ति और व्युत्पत्ति वाला याद करना है। पांच श्लोक बताए मैंने आपको इसमें, और हिंदी में क्या क्या याद करना है, क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो आपको मैंने बताया। देखो दस या बीस पन्ने जितने भी पन पेज की पीडीएफ है उसको मैंने आपको इक्कीस पेज की पीडीएफ को मैंने आपको दो पन्नों में समेट दिया। और क्या चाहिए आपको एग्जाम की दृष्टि से, है ना, आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बता दिया। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। अपन जल्दी अगला वीडियो बनाएंगे। Thank you.